जै महादेव स्वागत है आप सबका एक और ग्यान भरी वीडियो में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर हम जो रोज सुबा पानी चीनते हैं उसका हमें क्या लाब होता है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा तो हमें जो है अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर रोज सुबा पानी जो है वो चीनतना चाहिए इसका हमारे जीवन पर बहुत अधिक जो है वो अच्छा प्रभाव पड़ता है आप जो है एक नियम बनाएं कि आप सुबा ज पीते हो या मटका हो वहां से आप पानी पीते हो तो वहां से आपने जो है थोड़ा सा जल लेना है और अपना घर का जो मुख्य दर्वाजा है जो आपने सुबा उठकर आपने खोलना है तो सबसे पहले अपने मुख्य दर्वाजे के बाहर आपने पानी छीटना है ऐसा कर जो हैं हमारे जो पित्र हैं हमारे जो पूरवज हैं उनकी जो हैं उनको शांती मिलती है उनको त्रिपती होती है क्योंकि वो भी अप जल की आस में या फिर भोजन की आस में जो हैं वो हमारे घर के मुख्य दरवाजे पर होते हैं उनका वो स्थान है तो जब हम पानी चीटते तो उनकी जल से त्रिप्ती हो जाती है जिससे पित्र अपना आश्रवाद हम पर बनाए रखते हैं हमारे घर में सुक्सम्रिधी बरकत बनी रहती है इसलिए जीवन में एक नियम अवश्या बनाएं कि रोज सुबा अपने घर के मुख्य दरवाजे पर पानी अवश्या छीट इससे मा लक्षमी भी प्रसन होती है और मा लक्षमी का आगमन हमारे घर में बना रहता है ऐसा अगर आप करेंगे तो आपको पित्र दोश से भी मुक्ति मिलेगी घर में अगर किसी को पित्र दोश है उसके कारण कोई परेशानिया आ रही है तो उससे भी इससे मुक्ति मिल लेगी तो एक नियम आज से अवश्या बनाएं चोटा सा नियम है जो आपके जीवन में बहुत अधिक खुशाबी ला सकता है तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा चैनल के साथ जरूर बने रहेगा जैबादेर